नमस्कार, मैं हूं praveengautam। दोस्तों, ईवीएम खुलते ही बड़बोले नेताओं और बड़बोले एंकरों की हवा निकल गई है। एग्जिट पोल के सारे दावे धराशायी हो गए हैं। तमाम सर्वे एक्सपर्ट और मीडिया एंकर मुंह दिखाने लायक नहीं रहे। चाहे सरकार NDA की बन जाए या इंडिया की बन जाए, लेकिन मीडिया इस चुनाव में हार गया है। साथ ही कई बड़बोले नेता भी संकट में हैं और smriti irani उनमें से एक हैं। अमेठी सीट का क्या रुझान चल रहा है, अब तक के जो रुझान सामने आए हैं उसमें kishori lal sharma आगे चल रहे हैं पंद्रह हजार वोट से और smriti irani पिछड़ गई हैं। तो अमेठी का यह परिणाम बहुत सारे मीडिया एंकरों को भी हैरान कर देगा जो smriti irani को एज बता रहे थे। हो सकता है smriti irani वापसी कर जाएं, लेकिन पंद्रह हजार की अच्छी खासी लीड केएल शर्मा यानी kishori lal sharma ने ले ली है। smriti irani ने बहुत मजाक उड़ाया था राहुल गांधी का। दो तीन दिन पहले उनका माइक खराब हो गया था तो भी बोला था कि माइक वाले का नाम राहुल तो नहीं है। कहा कि मेरे डर से राहुल गांधी भाग गए। मीडिया वालों ने केएल शर्मा का मजाक उड़ाया कि एक पीए को टिकट दे दिया गया। बहुत सारे एंकरों के बयान आपको याद होंगे कि जब राहुल गांधी ने अमेठी की बजाय रायबरेली से चुनाव लड़ने का फैसला किया तो केएल शर्मा का बहुत सारे लोगों ने मजाक उड़ाया कि घर के नौकर को टिकट दे दिया है। तो जिनको घर का नौकर बताया गया वो kishori lal sharma पंद्रह हजार वोट से आगे हो गए हैं और smriti irani इस चुनाव में पिछड़ती दिखाई दे रही हैं। साथ ही UP से जो आंकड़े सामने आए हैं वो भी मोदी, अमित शाह और सीएम योगी की नींद उड़ाने वाले हैं। फिलहाल कांटे का मुकाबला है। कई एग्जिट पोल वालों ने UP में बीजेपी को सत्तर से भी ज्यादा सीटें दे डाली। क्या वो मुंह दिखाने लायक रहेंगे? ऐसे लोगों को चुल्लू भर पानी में डूब जाना चाहिए और आगे अपना सर्वे वाला काम बंद कर देना चाहिए, कायदे से रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए। अगर देश के मीडिया एंकरों और सर्वे एजेंसी वाले में शर्म है तो इस चुनाव के बाद सरेआम सबसे पहले पर्दे पर आकर माफी मांगनी चाहिए कि हमने देश के साथ धोखा किया है, हमने इतना बड़ा ब्लंडर किया है एग्जिट पोल में। आप सोच कर देखिए कि जब मामला फिलहाल कांटे का दिखाई दे रहा है, अगर मीडिया एक तरफा रुझान ना दिखाता, अगर ओपिनियन पोल दिखाकर बीजेपी का ओपिनियन ना बनाता, तो आखिरकार किस तरह का चुनाव होता। दो तीन घंटे में सारी पिक्चर साफ हो जाएगी, लेकिन इतना जरूर है सरकार किसी की भी बने, लेकिन मीडिया ये चुनाव हार रहा है। आप चुनाव परिणाम के अब तक के नतीजों को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।